बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम गाइस, आज हम लोग जो मशीन डिज़ाइन का टॉपिक पढ़ रहे हैं वो है हमारे पास Riveted joints. तो चलते हैं हमारे टॉपिक्स कौन कौन से आज हम कवर करेंगे। तो पहला है different types of the riveted heads, हम लोग देखेंगे कौन कौन से होते हैं। उसमें आ जाता है सिंगल रिवेटेड lap joints, हम देख लेंगे कौन से हैं। रिवेटेड के पास डिफरेंट जॉइंट्स हम लोग देख लेंगे कौन कौन से होते हैं। तो चलते हैं अपने लेक्चर को शुरू करते हैं। Rivets क्या होते हैं और Riveted joints क्या होते हैं। Riveted joints are permanent fastenings and riveting is one of the commonly used method of producing rigid and permanent joints. अब वो कहते हैं रिजिड Rivets के जो जॉइंट्स होते हैं वो permanent joints होते हैं। जैसे कि आपके पास वेल्डिंग के जॉइंट्स क्या होते हैं, परमानेंट जॉइंट होते हैं। और वो कहता है कि ये हमारे पास रिजिड चीज़ों को फिक्स करने के लिए जहाँ पे परमानेंटली उनको जोड़ना हो वहाँ पे ये रिक्वायर्ड होते हैं। Manufacture of boilers, storage tanks involve joining of steel sheets by means of riveted joints. वो कहता है आपने बॉयलर्स को बनाना है, कोई भी बड़े टैंक्स बनाने हैं या कोई भी शीट्स को आपने उसी तरह जोड़ना है तो वहाँ पे आप rivet joints को यूज़ करते हैं। अब rivet joints को हम मज़ीद कंटिन्यू कर लेते हैं। क्या है हमारे पास, often small machine component are joined together to form a large machine component. Design of joint is an important as that of machine components because a weak joint may spoil the utility of a carefully designed machine part. अब वो ये कह रहा है कि जो मुख्तलिफ आपके पास मशीन के पार्ट्स बनते हैं उसमें क्या होता है कि हम लोग छोटी छोटे मशीन के पार्ट्स को कंबाइन करके एक बड़ी मशीनरी बनाते हैं। उसमें कुछ जॉइंट हम लोग टेम्परेरीली यूज़ करते हैं जो हम उसको असम्बल और डिसअसम्बल कर सकते हैं, और कुछ जॉइंट हम लोग परमानेंट यूज़ करते हैं। तो जो परमानेंट जॉइंट होते हैं आपके पास, उनमें आपके पास एक आते हैं Riveted joints. अब नॉन परमानेंट कौन से होते हैं? नॉन परमानेंट ऐसे होते हैं जिनको आप नट और बोल्ट जैसे हैं आपके पास, जिनको आप इजीली असम्बल और डिसअसम्बल कर सकते हो, उनको हम नॉन परमानेंट जॉइंट कहते हैं। परमानेंट जॉइंट कौन से होते हैं कि जिनको एक दफ़ा अगर आपने लगा दिया और आपने दोबारा उसको डिसअसम्बल करना है तो आप जब तक उसको तोड़ोगे नहीं, उसका स्ट्रक्चर नहीं डिस्ट्रॉय करोगे, वो अलग नहीं हो सकते। जैसा कि आपके पास वेल्डेड जॉइंट्स, ब्रेज्ड जॉइंट्स आपके पास आ जाते हैं, ब्रेज्ड, और फिर आपके पास एडहेसिव जॉइंट्स आ जाते हैं जो कि परमानेंटली अटैच हों, उसी में आपके पास Riveted joints भी आ जाते हैं। अब रिवेट क्या होता है? A rivet is a round rod of circular cross section. It consists of two parts, head and shank. अब रिवेट के दो पार्ट होते हैं, एक कैपनुमा ये वाला जिसको आप कहते हो हेड, एक इसकी पीछे क्या होती है, शैंक हिस्सा होता है जो कि रॉड की तरह होता है, इसको आप क्या कहते हो, शैंक कहते हो। अब Riveting क्या चीज़ है? Riveting is the process of forming a rivet joint. अब रिवेट की मदद से कोई भी जॉइंट आप बनाते हो तो उसको हम कहते हैं Riveting. For this a rivet is first placed in a drilled hole through the two parts to be joined. Then the shank end is made into a rivet head by applying pressure when it is either in cold or hot condition. इसका मतलब ये है कि जब आपने rivet joint लगाने हों तो आपने सबसे पहले जो दो पार्ट्स को आपने कंबाइन कर रहा हो, दो प्लेट्स को, उनमें आपने एक होल ड्रिल करना है, दोनों में होल ड्रिल होगा। फिर आपने उस होल के अंदर अपने रिवेट को रखना है, फिर उसको आपने इस तरह प्रेस करना है कि उसका जो शैंक पोर्शन है वो भी एक साइड पे तो हेड हो गया, दूसरी साइड पे जो उसका शैंक पोर्शन है वो भी हेड की ही शेप अख्तियार कर ले जब आप उस पर प्रेशर अप्लाई करते हो। अब एंड वाली लाइन पे वो ये कह रहा है कि जो प्रेशर है आपका वो आपके पास कोल्ड भी अप्लाई कर सकते हो और हॉट भी अप्लाई कर सकते हो। ये डिफरेंट कंडीशंस हम आगे देख लेंगे। आगे वो कहता है हमारे पास different types of riveted heads होते हैं। Various forms of the rivet head used in general engineering works and boiler construction and as recommended by the Bureau of Indian Standards. अब इंडियन स्टैंडर्ड्स जो हैं वो हम मोस्टली यूज़ करते हैं, तो वो क्या है, उसने कुछ Rivets के हेड डिफाइन कर दिए हैं कि ये ये Rivets के हेड होते हैं। मैन्युफैक्चरिंग के हिसाब से हर एक की अपनी एक स्पेसिफिकेशन है, उसको हम उसकी स्पेसिफाई कंडीशन पे यूज़ करते हैं। पहला आता है आपके पास स्नैप हेड, फिर आता है high bottom head, pan head, cone head, round top counter sunk counter sunk head, flush counter sunk head, flat head, truss head.
अब ये आपको डायग्राम में उसने दिखा दी हैं सारे, मैं वन बाय वन की डिटेल में नहीं जाऊंगा, आपको एक समझा देता हूँ स्नैप हेड क्या है। स्नैप हेड में आप देखें तो उसने क्या किया, ये नीचे शैंक पोर्शन है, डी शैंक का डाया है, ऊपर इसने ये जो राउंड दिखाया हुआ है आपको, ये आपके पास हेड है। हेड की जो विड्थ है वो डाई के 1.6 टाइम होना चाहिए और हेड की जो हाइट है वो आपके पास 0.7 टाइम्स ऑफ डाया होना चाहिए। इसी तरह मुख्तलिफ आपके पास जो हेड है उनका चार्ट आपके सामने स्क्रीन पे है, आप इनको इजीली वेरीफाई कर सकते हैं कि कौन सा है। आगे हमारे पास इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं कि हम जब Rivets joints को यूज़ करते हैं तो कौन कौन सी इंपॉर्टेंट टर्म्स हमारे पास आती हैं। पहला आता है आपके पास पिच। वो कहता है it is the distance between the centre of the adjacent rivets in the same row. It is denoted by P and usually taken as 3D where D is the rivet dia. वो कहता है जब आप एक रो में रिवेट लगा रहे होते हैं तो एक रिवेट के हेड के सेंटर से अगले रिवेट के हेड के सेंटर तक का जो दरमियानी फासला है उसको आप पिच कहते हो, और इसका यूजुअली जो इसकी वैल्यू है वो तीन टाइम्स रिवेट के डायमीटर के बराबर होती है। आगे कहते हैं रो पिच क्या होती है। इसी तरह एक पिच के दरमियानी एक लाइन और अगली जो Rivets की एक लाइन है और दूसरी एक रिवेट की लाइन है, तो उनके दरमियान जो फासला होता है उनको आप कहते हैं रो पिच। अब उसने बताया है कि रो पिच आपके पास क्या है, वो पॉइंट एट पी भी हो सकती है चेन Riveting के लिए। आगे हम पढ़ेंगे कि चेन Riveting क्या होती है। और फिर उसने कहा है कि पॉइंट सिक्स पी होती है आपकी zig zag riveting के लिए। आगे जाके देख लेते हैं कि zig zag riveting क्या होती है। अब आता है डायगोनल पिच। अब ये जब आप zig zag पिच पढ़ोगे, जिग जैगिंग Riveting पढ़ोगे, तब आपको पता चलेगा कि डायगोनल पिच क्या होती है। आगे आती है मार्जिन और द मार्जिनल पिच। वो कहता है रिवेट की आखिरी लाइन जो होती है जो आप लगाते हो, या आप कह लो कि आप पहली लाइन जो रिवेट की स्टार्ट करते हो एंड से, किसी भी शीट के एंड से, तो एंड के दरमियान जहाँ से एंड हो रहा होता है शीट का और जो रिवेट जहाँ से स्टार्ट हो रहे होते हैं वहाँ तक, उस तक का जो दरमियानी फासला होता है उसको आप कहते हो मार्जिनल पिच। आगे आता है आपके पास, और इस ये मार्जिनल पिच की वैल्यू आपके पास 1.5 डी होनी चाहिए, और डी क्या है आपके पास, डायमीटर है रिवेट का। आगे आपके पास आता है back pitch. This is the shortest distance between two successive rows in a multiple rivet joints. कहते हैं जब मल्टीपल rivet joint है आपके पास, डबल rivet joint है या ट्रिपल rivet joint है, तो उनकी रोज के दरमियान जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा उसको हम कहेंगे बैक पिच।
आगे आता है आपके पास रिवेट के जॉइंट कौन कौन से होते हैं। पहला आपके पास आता है lap joint, अगला आपके पास आता है butt joint. अब lap joint कौन सा होता है? अगर आप एक एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट को ओवरलैप करवाएं और फिर दोनों के दरमियान में आप होल क्रिएट करें और फिर उस होल में से अपने रिवेट को पास करवा के rivet joint लगाएं, तो ऐसे जॉइंट को आप कहते हैं lap joint. ये डायग्राम में आप देख सकते हैं, ये आपके पास प्लेट वन है, ये आपके पास प्लेट टू है। प्लेट वन को प्लेट टू से ओवरलैप किया तो ये ऊपर उसने इसका टॉप पोर्शन दिखाया और यहाँ पे उसने क्रॉस सेक्शन दिखाया। तो रिवेट ने इन दोनों प्लेटों को ऊपर नीचे रख के जोड़ दिया, तो ऐसे जॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं? ऐसे जॉइंट को हम लोग lap joint कहते हैं। आगे ये देख लें, इस तरह सुराख होते हैं दोनों प्लेट्स में और ये उसने Rivets अलग अलग करके दिखा दिए। इनको हम इस तरह क्या है lap joint से जोड़ सकते हैं। ये अगेन उसने सिंगल rivet joint ये उसने लगा दिए। अब ये डबल rivet joint है। अगर आपको ज़्यादा आपको मजबूती चाहिए तो आप क्या करोगे, डबल rivet joint क्या है वहाँ पे लगा सकते हो, डबल रो इसकी लगा देते हैं आप लोग। आगे आता है double riveted with zig zag. अब जब मैंने आपको जिग जैग का बताया था तो मैंने कहा था जब तक जिग जैग देखेंगे नहीं आपको समझ नहीं आएगा। अब हर दो रिवेट, इस लाइन के हर दो रिवेट के दरमियान अगली लाइन का रिवेट आ रहा है, या आप देख लें कि इस लाइन के दो रिवेट के दरमियान पहली लाइन का रिवेट आ रहा है। तो ऐसे कनेक्शन को या इस तरह जो रिवेट जोड़े जाते हैं उनको हम कहते हैं zig zag riveting. अब ये आप देख सकते हैं, ये आपके पास चेन है rivet, chain type. Chain type क्यों होती है? क्योंकि ये दोनों आपके पास पैरेलल हैं और ये भी हैं तो पैरेलल, लेकिन इनकी पोजीशन थोड़ी आपस में चेंज है, तो इसको हम क्या कहेंगे, जिग जैग टाइप कहेंगे। ये उसने आपको दिखा दिया सिंगल, ये उसने आपको दिखा दिया डबल चेन की फॉर्म में, और ये उसको ने आपको दिखा दिया side view double zig zag की फॉर्म में। ये उसने क्रॉस सेक्शन लेके आपको दिखा दिया है। अब आपके पास आता है butt joint. Butt joint क्या होता है आपके पास? अगर आप दो प्लेटों को आमने सामने रखते हैं इस तरह कि वो आपस में ओवरलैप ना करें, और फिर एक आप कवर प्लेट रखते हैं और कवर प्लेट के ऊपर आप लोग अपने रिवेट इंसर्ट करते हैं, तो कवर प्लेट में आप होल करेंगे, फिर आप उसी अपने दोनों प्लेट्स में करेंगे, तो उस टाइम जो आप Riveting कर रहे होते हो उनको आप कहते हैं butt joint. इसको डायग्राम से देख लेते हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये आपके पास प्लेट वन है, ये आपके पास प्लेट टू है। आपने ऊपर एक कवर प्लेट रखी, दोनों को आपने क्या किया, साइड बाय साइड जोड़ दिया। ये आप दरमियान में ये वाली लाइन देख सकते हैं, ये ओवरलैप नहीं है, ये क्या है, साइड बाय साइड है। ऊपर आपने एक प्लेट रखी, उस पर आपने Rivets को जोड़ दिया, तो ऐसी Riveting को हम लोग कहते हैं चेन बट रिवेट, ये डबल जॉइंट है। इसी तरह आप ये इसने अलग अलग करके दिखा दिया आपको कि इस तरह हम लोग इस प्लेट में भी सुराख करते हैं, इसमें भी करते हैं और फिर इसमें हम दो तरफ से सुराख करते हैं क्योंकि हमने Rivets को इस तरह फिट करना है। आगे आपके पास इसी तरह जिग जैग भी आ जाता है। ये तो आपके पास क्या था, सिंगल रिवेटेड सिंगल स्ट्रैप था। स्ट्रैप से क्या मुराद है कि आपने ये जो स्ट्रैप है वो एक साइड पे रखी है, अगर आप इसकी दोनों साइड पे रख दें तो वो डबल स्ट्रैप हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि ये डबल स्ट्रैप है, सिंगल रिवेटेड, रिवेट सिंगल लगे हुए हैं, लेकिन ये क्या है, ये डबल है। ऊपर भी प्लेट्स के आपने स्ट्रैप रख दी, वो आपने प्लेट रख दी, नीचे भी आपने क्या है स्ट्रैप रख दी, तो इसको आप क्या कहोगे, single riveted double strap joint. इसी तरह डबल रिवेटेड डबल स्ट्रैप। अब आपने क्या किया, इस साइड पे भी डबल रो है, उस साइड पे भी डबल रो है, और आपके पास स्ट्रैप भी नीचे इसी तरह ही है, तो ये क्या होगा, ये आपके पास double riveted double strap joint. इसी तरह ये इसने उसकी आपको साइड व्यू दिखा दिया। इसमें आपके पास जिग जैग भी हो सकते हैं। तो thank you so much for watching. Hope so ये आपको लेक्चर समझ आया होगा रिवेटिक्स का। तो हम इंशाल्लाह रिवेट के यूजेस को भी देख लेंगे नेक्स्ट टाइम। तो अगर आपकी कोई कन्फ्यूजन है यहाँ पे तो आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।